पचासों साल पहले बिकनी पहनने मात्र से सिरहन होती थी, लेकिन तोड़ दी सारी परंपराएं। बिकनी पहनी, Ramp पर उतरी और बन गई हिंदुस्तान की पहली मिस वर्ल्ड। आप बहुत सी हिंदुस्तानी लड़कियों को जानते होंगे जिन्होंने मिस यूनिवर्स और मिस वर्ल्ड का खिताब जीता होगा, जैसे सुस्मिता सेन, ऐश्वर्या राय, प्रियंका चोपड़ा, मनुषी चिल्लर, युक्ता मुखी, डायना हेडन और हरनाज संधू। ये मॉडर्न हिंदुस्तान की लड़कियां हैं, लेकिन जब हिंदुस्तान में फैशन नाम की कोई चीज नहीं थी, दो पीस की बिकनी पहनकर Ramp वॉक करना पहाड़ को पार करने जैसा था। मिडिल क्लास के फैमिली से आने वाली रीटा ने कभी नहीं सोचा था कि वो एक दिन ब्यूटी contest में पार्टिसिपेट करेगी और मिस इंडिया से मिस वर्ल्ड तक का सफर तय करेगी, जो हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में पहचान दिलाता है। हमारा समाज एक दकियानुसी विचारधारा का है जो लड़कियों के फैशन तक से नफरत करता है, लेकिन देखा जाए तो फैशन का संबंध नारित्व से बेहद गहरा है। हिंदुस्तानी समाज एक लड़की को अच्छी और इज्जतदार तभी तक मानता है जब तक वह खुद को फैशन से दूर रखे और अपने शरीर को पूरी तरह से ढक कर रखे। लेकिन हमारी कई लड़कियों ने समाज के इस धारणा को तोड़ा और ब्यूटी contest जीतकर देश का नाम रोशन किया। लेकिन आज से छप्पन साल पहले आज जैसा कुछ भी नहीं था। आज से छप्पन साल पहले उन्नीस सौ छियासठ में एक भारतीय महिला ने इस परंपरा को तोड़ते हुए पूरे आत्मविश्वास के साथ स्विमिंग सूट पहनकर पहली बार Ramp पर चलती नजर आईं। जवाब में बोल्डनेस था और फैशनेबल अंदाज से उन्होंने अपनी खूबसूरती का परचम लहराया। वो महिला डॉक्टर rita fariya थीं, जो न सिर्फ भारत की मिस इंडिया रहीं बल्कि भारत से पहली मिस वर्ल्ड भी बनी। rita fariya ने एक इंटरव्यू में बताया कि इस ब्यूटी पैजेंट में दोस्तों के कहने पर मजाक ही मजाक में उन्होंने इस contest में भाग ले लिया था। वो कहती हैं कि न तो उनके पास डिजाइनर कपड़े थे और न ही पैसे। उन्होंने अपने दोस्तों से कुछ कपड़े और जूते उधार लिए और एक सूटकेस में पैक कर लंदन पहुंच गईं। लंदन पहुंचने पर उनके पास मात्र तीन पाउंड ही रह गए थे।
पासपोर्ट वगैरह भी आनन फानन में बनवाया गया था। आयोजकों ने मुझे नया बाथिंग सूट और जूते चप्पल दिलवाए थे, क्योंकि दोस्तों से लाए गए जूते और चप्पल मुझे छोटे पड़ गए थे। लेकिन वो कहती हैं कि उन्हें इस बात का एहसास था कि वो कुछ बड़ा करने जा रही हैं। न Ramp पर चलने का एक्सपीरियंस, न कोई प्रशिक्षण, बस स्विमिंग सूट पहनकर Ramp पर चली गई थी। वो कहती हैं कि शायद ऐसा करने वाली मैं पहली हिंदुस्तानी लड़की थी, लेकिन मैं Miss World का खिताब जीतने वाली भी हिंदुस्तान की पहली लड़की थी। रीटा जी, आप धन्य हैं, आप ग्रेट हैं।